दोस्तों, अमीर बनना तो हर इंसान का सपना होता है और वो उसे पूरा करने के लिए हर मुमकिन कोशिश भी करता है। लेकिन मेहनत के साथ साथ अगर आप कुछ ऐसी आदतों को अपनाते हैं जो कि अमीर लोगों में होती हैं, तो आप भी जल्द ही अमीर बन सकते हो, क्योंकि कुछ ऐसी आदतें होती हैं जो ज़्यादातर अमीर लोगों में देखी जाती हैं। आज हम आपको कुछ ऐसी ही आदतों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें अपनाकर आप भी अमीर बन सकते हो। तो दोस्तों, अगर आप भी उन आदतों के बारे में जानना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। नंबर वन, अमीर लोग सिर्फ अपने गोल के बारे में ही सोचते हैं। दोस्तों, अमीर इंसान बनने के लिए आपकी जिंदगी में कोई ना कोई गोल होना बहुत ही जरूरी होता है। किसी भी अमीर इंसान को यह बिल्कुल क्लियर होता है कि उसका एक दिन का गोल क्या है और एक हफ्ते, एक महीने और पूरे साल के गोल क्या हैं। अब क्योंकि उनके गोल क्लियर होते हैं तो वो ये पहले से ही डिसाइड करके चलते हैं कि उन्हें किस गोल को मैक्सिमम कितने टाइम के अंदर अचीव करना है और इसी हिसाब से वो अपने कामों को करते हैं और जिंदगी में आगे बढ़ते चले जाते हैं। जबकि ज़्यादातर ये देखा जाता है कि मैक्सिमम लोगों की ज़िंदगी में कोई गोल ही नहीं होता, बस वो समय और हालात के हिसाब से अपने जीवन को जीते चले जाते हैं और इसी वजह से वो ज़िंदगी में कभी भी अमीर नहीं बन पाते। इसलिए अमीर बनने के लिए यह बहुत ही ज़रूरी है कि आप भी अमीर लोगों की तरह अपनी ज़िंदगी में एक गोल सेट करें और उस गोल को आपको कितने समय में अचीव करना है ये भी तभी डिसाइड कर लें, क्योंकि किसी भी गोल को कम से कम समय में अचीव करने के लिए उसका टाइम बाउंड होना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। क्योंकि अगर आपने उस गोल को अचीव करने के लिए कोई समय सीमा तय नहीं की तो हो सकता है कि आप उस गोल को कभी अचीव ही ना कर सको। और एक बार टाइम बाउंड गोल सेट करने के बाद आपको उसी हिसाब से डेली उस गोल को अचीव करने के लिए काम करना शुरू कर देना है। और किसी भी बड़े गोल को अचीव करने के लिए यह बहुत ही ज़रूरी है कि आप उस गोल को छोटे-छोटे गोल्स में बांट दो, फिर उन छोटे-छोटे गोल्स को अचीव करना शुरू कर दो और देखना बहुत ही जल्द आपका वो बड़ा गोल भी अचीव हो जाएगा। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका पूरा फोकस आपके गोल पर होना चाहिए, तभी आप उस गोल को टाइमली अचीव कर पाओगे और एक सफल इंसान बन पाओगे। और अगर आपका ध्यान इधर-उधर की फालतू बातों पर लगा रहेगा तो आप चाह कर भी अपने उस गोल को कभी अचीव नहीं कर पाओगे। एक बात और जिसका आपको खास ध्यान रखना है, जब तक कि आप अपने उस गोल को अचीव नहीं कर लेते तब तक आपको उसके बारे में किसी से भी बात नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हो तो हो सकता है वह आपको कोई गलत राय दे दे या उसकी बातें आपको अपने लक्ष्य से भटका दें, या फिर आपका लक्ष्य पूरा ना होने पर लोग आपको ऐसी बातें बोल सकते हैं जिससे आपका मनोबल टूट जाए या फिर आपका प्लान कोई चोरी कर ले।
इसलिए अपने गोल को अचीव करने से पहले उसके बारे में किसी को भी ना बताएं, क्योंकि ऐसा करने से उसके पूरा होने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं दोस्तों। और अमीर इंसान भी ठीक ऐसा ही करते हैं, वो अपने लक्ष्य के बारे में पहले से किसी को भी कुछ नहीं बताते। नंबर टू, अमीर इंसान हर काम को प्रॉपर प्लानिंग के साथ करते हैं। जी हाँ दोस्तों, काम छोटा हो या फिर बड़ा, अमीर इंसान अपने हर काम को प्रॉपर प्लानिंग के साथ एग्जीक्यूट करते हैं। और हर अमीर इंसान रात को सोने से पहले अपने अगले दिन के पूरे कामों की प्रॉपर प्लानिंग बनाकर सोते हैं, जिससे अगले दिन उनको ये सोचने में दिमाग नहीं लगाना पड़ता कि उनको क्या काम कब और कैसे करना है। इस तरह से वो अपने हर काम को प्रॉपर तरीके से और तय समय में पूरा कर पाते हैं। ऐसा माना जाता है कि अगर आप किसी काम को पूरी प्लानिंग के साथ एग्जीक्यूट करते हैं तो आपके उस काम में सक्सेस होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ऐसा करने से उन्हें अपने काम को पूरा करने में कोई दिक्कत नहीं आती। और अगर कोई प्रॉब्लम आती भी है तो उनके पास इतना समय होता है कि वो अपने उस काम में आसानी से फेरबदल कर लेते हैं और अपने काम को तय समय में बड़ी ही आसानी के साथ पूरा भी कर लेते हैं। और जो लोग इस नियम को फॉलो करते हैं वो अपने जीवन में हमेशा ही दूसरे लोगों से दो कदम आगे रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने जीवन में अमीर बनना चाहते हो तो कल आप जो भी काम करने वाले हो उसकी पूरी प्लानिंग आपको रात को सोने से पहले करनी है, ताकि अगले दिन आप बिना किसी प्रॉब्लम के अपने सभी कामों को तय समय में और प्रॉपर तरीके से पूरा कर सको। इस तरह छोटे-छोटे गोल्स को अचीव करना शुरू कर दो और देखना बहुत ही जल्द आप बड़े गोल को भी बिना किसी परेशानी के अचीव कर पाओगे। नंबर थ्री, अमीर लोग अपने ऊपर पैसे खर्च करते हैं और हमेशा कुछ नया सीखते हैं। जी हाँ दोस्तों, अक्सर अमीर लोगों में ये आदत होती है कि वो अपने ऊपर भी पैसा खर्च करते हैं और वो ऐसा नई-नई स्किल्स को सीखने और खुद को और ज़्यादा बेटर बनाने के लिए करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी अमीर बनना चाहते हो तो आपको भी इस आदत को अपनाना होगा और अपने ऊपर कुछ पैसा खर्च करना शुरू करना होगा, ताकि आप नई-नई स्किल्स को सीखकर खुद को और भी ज़्यादा बेटर बना सको। अक्सर ऐसा कहा जाता है कि ज़िंदगी तभी सफल हो पाती है जब आप कुछ ना कुछ नया सीखते रहते हो, और ज़िंदगी हमें कुछ ना कुछ नया सिखाती ही रहती है। बस हमें सीखने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए और अमीर लोग ऐसा ही करते हैं। वो रोज़ कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखते हैं, जबकि आम लोग अपना कीमती समय इधर-उधर की फालतू बातों में बर्बाद कर देते हैं और वो कुछ भी नया सीखने की कोशिश ही नहीं करते। अगर आप भी अमीर बनना चाहते हो तो आज ही अपनी इस आदत को बदल लें और अपने कीमती समय को ऐसे ही बर्बाद करने की बजाय कुछ ना कुछ नया सीखने में लगाएं।
अक्सर ऐसा देखा जाता है कि सक्सेसफुल लोग अपने समय को फ़ोन देखने, टीवी देखने या फिर सोशल मीडिया पर बर्बाद नहीं करते, बल्कि वो अपने कीमती समय को कुछ ना कुछ नया सीखने में लगाते हैं। और जब हम कुछ नया सीखते हैं तो उस दौरान हमें अपने अंदर की काबिलियत के बारे में भी पता चलता है, जो आगे चलकर हमारे काम आ सकती है। तो दोस्तों, आप भी अपने फ्री टाइम को यूं ही बर्बाद करने की बजाय कोई ना कोई नई स्किल सीखने में लगाएं, ताकि आगे चलकर आप भी एक सक्सेसफुल इंसान बन सको। तो दोस्तों, ये थी वो तीन खास आदतें जो कि हर अमीर इंसान में होती है। तो चलिए अब हम इस वीडियो को समराइज करते हैं। सबसे पहले हमने बात की थी अमीर लोगों की कुछ आदतों के बारे में, जिन्हें अपनाकर आप भी अमीर बन सकते हो। पॉइंट नंबर वन था कि अमीर लोग सिर्फ अपने गोल के बारे में ही सोचते हैं, और इस पॉइंट में हमने बात की थी कि अगर आप भी अमीर बनना चाहते हो तो आपको भी अपने जीवन में अमीर लोगों की तरह एक टाइम बाउंड गोल सेट करना होगा, ताकि आप उसे एक तय समय में पूरा कर सकें। पॉइंट नंबर टू था अमीर इंसान अपने हर काम को प्लानिंग के साथ करते हैं, जिसमें हमने बात की थी कि हर अमीर इंसान रात को सोने से पहले अपने अगले दिन के कामों की पूरी प्लानिंग बनाकर सोते हैं, जिससे उन्हें उन कामों को पूरा करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और अगर आप भी अमीर बनना चाहते हो तो आपको भी ठीक ऐसा ही करना होगा। पॉइंट नंबर थ्री था अमीर लोग अपने ऊपर भी पैसा खर्च करते हैं और वो लोग ऐसा नई नई स्किल्स को सीखकर खुद को और भी ज़्यादा बेटर बनाने के लिए करते हैं। और अमीर बनने के लिए आपको भी अपने फ्री टाइम को कुछ ना कुछ नया सीखने में लगाना चाहिए, ताकि आप भी अमीर बन सको। उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने को मिला होगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद दोस्तों।